प्रदेश के बीजेपी नेताओं की हाई लेवल बैठा का प्रदेश के पूर्वज रहा है मंसी को नहीं मिली एंट्री अमिशा के शत्रसकर दौरे को लेकर कांगर्स का ब्रदेश को पर जनकर का रिचल को जनकर को घेरा और राइपूर में पूर्व मंतर्य विश बोहन के नेत् 술र्द में बेदेश की जनकी प्रदेशन चालदा चौफपर क्या गया चक्काजा खबरों के शुरुआत करते हैं प्रदेश में मुख्य मंत्री बुपेश बंगेल का यूबाउ से भेट मलाकात का कारेकरम शुरू किया गया है वहें आपको बता देगे जिसे लेकर यूबाउ में काफी उत्सहा देखने को मिला मुख्य मंत्री बुपेश बंगेल ने मीडिया से बाचीद के दोरान बताया कि राइपुर सन्बाग के कॉलिज के यूबाउ से मुलाकात हुई दोरान यूबाउ के विचार और सीयम ने जाने और उनके कुछ सवालों के जवाब भी उनके दोरा दिये गए वहीं यूबाउ के कुछ मांगी थी जिसकी घूशना से बुपेश बंगेल ने की थीयम ने बताया कि यूबाउ के साथ भेट मुलाकात का बहुत ही अच्छा अनुभव रहा उन्होंने बताया कि यूबाउ के कुछ सपने हैं उमीदे हैं वह हमारे शत्रिसगर के भविश्य हैं उनके सपनों को हम लोग बातावरण दे जिसे से बच्चे आगे बढ़ सके वहीं ग्रहा मंतरी आमिर शाह के दोरे को लेकर भी मुख्या मंतरी भगेल ने मीडिया से चर्शा की उन्होंने कहा कि चुनाब का समय है रात को आते हैं सुबह चले जाते हैं देखिए क्या होता है तो कालेज में है उनके विचार भी हम लोग सुने सवाल भी लिया गया जवाब भी दिया गया कुछ मांगे थी उसकी भोषना भी की गई और बहुत अच्छा अनभाव रहा जो लोगों के सांथ भेट मुलाकात का अर्दम तो सपने हैं उम्मीदें हैं उसको लेकि हमारे नाजवान है हमारे नाजवान है वह हमारे शत्तीज गड़ते भ्यूश्य हैं और इसके सपनों को हम लोगों को बहुत आवरान दें थांकि बच्चे आगे बातें सब्सक्राइब के लगभी यू आए थे यूवर कहीं लगए लगभी से हम लोग आगी बढ़ रहे हैं केंद्रि ग्रह मंत्री अमिर्शार शनिवार की देर शाम राइपूर पहुचे उनके साथ केंद्रिय मंत्री और शत्रजगा बीजेपी के जुना प्रभारी मंसुख मंडाविया भी राजधानी राइपूर पहुचे वह आपको बता दें कि शाह प्रदेश कार्याले कुश्या भाव ठाकरे परिसर जुन्बर तराई में प्रदेश के बीजेपी नेताओ की हाई लेवल बैठक ली गई इसमें प्रदेश प्रभारी ओमात होई डॉक्टर रमन सेंग प्रदेश अध्यक्षा अरुंसाव नेतर प्रतिफक्ष नारायन चंदेल मौजूद रहे प्रदेश के सियासी गलियारे में तरह तरह की बात हो रही है इसको लेकर अंग्रिस नेता बीजेपी पर तंचकस रहे है ग्रह मंक्री आमिर्शाह के च्छतसगर्ड दौरे को लेकर कांग्रिस ने बीजेपी पर जम कर निशाना साथा च्छतसगर कांगेस संचार विभाग के प्रामोक सुशियल आनल शुकला ने बीजेपी पर निशाना साते हुए कहा कि बीजेपी का केंद्रिय नितरत्वर च्छतसगर के बीजेपी नेताओ को नकाबिल समझ रहा है आपको बता दें कि यही कारण है कि हर हफ्ते बैटक लेने के लिए आमिश्या को आना पड़ रहा है इतना ही नहीं जिस राज्ये में चुनाब होता है उसे राज्ये के नेताओ को चुनाब की बागडोर दी जाती है लेकि बीजेपी के केंद्रिय नितरत्वर को च्छतसगर क बीजेपी नेताओं पर भरूसा नहीं है इसलिए जुनाब की बागडोर भी दूसरे राज्ये के लोगों के हातों में दे रखा है इससे यह पता चलता है कि फट्रिसकर की बीजेपी नेताओं में यह काबलियत नहीं है कि वह जुनाब समीती का अध्धन कर सकें वरिष्ट भास्पाय नेता नंकी राम कंवड को भगाय जनब जह द्यापत्ति जनफ रहित इस प्रदीश के वरिश्तम नेताओं में से एक है प्रदीश की वरिष्ट आज्वासी नेता भारती जनता पार्टी को छत्तिवड़ में अस्थापित करने में उन्होंने अपना खोन पसीना लगाया है लेकिन जिस पकार से उनको अपमानित करके भास्पा काजले कोशाभाव ठाकने के जेट से वापस किया गया राइपुर में कांग्रेस के आरोओं के जवाब में पूर्भर नेता प्रतिपक्ष ध्रगलाल कोशिक ने कहा कि शराब की खबत का आमरिकॉर्ड राजर सरकार कम दिखाई थी जब E.D. का छापा पड़ा तो शराप की खबत एक एक बढ़ गई वहीं आपको बता दे कि क्या E.D. के छापे के बाद पीने वालों की संख्या बढ़ गई है वहीं उन्होंने राजसरकार के द्वारा खोले गए स्कूलों की जाच को लेकर भी कांगर्सरकार को आड़े हाथों लिया उन्होंने कहा कि लोगों की जम्हादारे बनती है कि वह सरकार की सुविधा बच्चों को मिल रही है कि नहीं इसकी जाच करे एक सजग प्रतनेदी, माफ कीज़े जनप्रते नेदी का करतव्य है कि उनकी सजगता आने वाले चुनाव में काम आएगी वहीं उन्होंने बुबेर सरकार पर तंचकास्ते हुए कहा कि कांग्रेर सरकार की प्रात्मेकतार शिक्षा नहीं शराब है एक सजग जन पतुगी वनियकी नापिर चाहे वो आज विधायक को या नापिर लिकुन उताब दाइद तो है कि बहुत लंबे वर्सों तक वो विधायक के रुपे मंत्री के रुपे काम दिया और उसके बाद में जन्ता ने उनको वोड़ दिया है वो अपनी जवाब दे ही समझ से करके जिस त्रकार से स्कुल में जाकर के सब दोरा कर रहे है वहां सजांत पठाल कर रहे है कि बच्चों को कोई तकलिफ तो लिए हो रही है समय पर साइकल दीनिन दैकर बैटने की विवरस्ता है कि नहीं है फरनीचर है कि नहीं एक सज़ग जंग तफ्रीधी का ये समझनों पहचान है केवल मंत्री रहे तबें उनकी जवाबदार ये कि नहीं है तो उनकी सज़गता आने वाले चुनाव में भी काम आएंगे और जो कम्या है वो दुरुस्त कराएंगे मुझे रखता है कि बच्चों को लाब मिलेगा क्योंकि वैसे ही सिक्षा के छेत्र में कांगरिस की सरकार जब से आई है तो रेंकिंग में आप देखे होंग कि राश्टी इस तरफ पर सबसे खराब प्रदर्संद 36 गड़ता है राइपर में पूर्व मुख्यमादरी डॉक्टर रमन सिंग ने आई-एस रारु साहू की गिरफतारी को लेकर बया दिया है उन्होंने कहा कि इस मामले में पूस्ताश होगी जाच चल रही है यह बहुत बड़ा मकरजाल है इसमें बहुत से लोगों का हाथ है जो भी दोशी होगा उस पर कारपाई होगी वहीं मीडिया से बाचित करते हुए मुख्यमादरी वुपेश बगेल के एडी और आई-टी वाले बयान पर भी उन्होंने जवाब दिया उन्होंने कहा कि डिरेक्टर अक आफ-लाइन करने का शर्णी अंतर कैसे कर सकता है इसका जवाब सरकार नहीं दिया तो आपको बता दें कि राइपूर में पूर्व मुख्यमादरी के द्वारा जो अभी गिरफतारी हुए है आई-एस रादू सिंग की इसको लेकर बड़ा बयान दिया गया है उन्होंने मामले के में पूछताच की जाएगी और जाच चल रही है इस बात की भी जानकारी द पूछतार यही का आ जा रहा है कि अभी भी कारवाई चल रही है और आगे भी और लोगों के नाम जो है आने की आशंका जताए जा रही है वहीं उनके द्वारा मेडिया से बात सित करते हुए एडिए वाले आईटी वाले बयान पर भी उन्होंने जवाब दिया उन्होंने कहा कि डिरेक्टर अकेला कुछ नहीं कर सकता यह एक प्लाइनिंग का पार्ट है और इसमें और प्याने लोगों के शामिल होने की आशंका है यह सरकार हम नहीं कह रहे हैं भारती जंदा पार्टी आरूप लगा दी तो एक अलग बात अब तो परत दर परत पूरे जंदा के सामने आने लगा है न्याले में जाने लगा है इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टेड इदी ने तो तक तेरा हजार पेज का साख्ष न्याले में प्रस्थ किया है किसी मुख्यमंतरी के लिए इससे बड़े साख्ष और क्याती है कि जांच इजेंसी राष्टी इस्तर की एक एक बाद पे भर्ष्टाचार के आरोप लगाते तत्थों को न्याला के सामने रखी है उपर और नीचे कुछ नहीं है तो डिर्टर माहिन्स साथ महने से जेल के अंदर क्यों है जो पालशी बनाने वाले हैं डिर्र्य माहिन्स जब पालशी बनाएगा तो पालशी बनाने में डिरेक्टर अगेला कुछ नहीं कर सकता सेक्रेटरे और मुख्यमंतरी वो विभाग का भारषाद मंतरी खनी जुई विवाग मुख्यमंत्री जी का है यदि वो डिरेक्टर यदि किसी मामले में अभियुक्त बना है दोसी पाया है तो अंतिवरू से तो मुख्यमंत्री की सहमत ही होगी राइपर में बीजेपी कार्य करता हो ने पूर्व मंत्री ब्रजबोहा नगरवाल के नेगरत में शादा चौक पर जंगे प्रदर्शन कर चक्का जाम किया वहीं आपको बता दी कि वीजेबी के सैक्रो कार्य करताओं ने शार्दा चोक जैस सम्चोक और फिर सत्या पारा चोक पर प्रेदल मार्च कर प्रदेशन किया विजेबी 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 विजायक और पुवरमंतरी विजेबी वहां अगरवाल ने जग्दी सभा को संबोदत करते हुए कहा कि नगर नेगा भेष्ट चार का अड़ब बन गया है तर्फ उसदिया से चीव और विधायक भीकाऊ सुपात जैया का भी प्यथ किया और आज लोगों के चहरों पर खुशी भी देखने को मिली वहीं आपको बता दें कि विधायक विकास उपाध्याई ने इसके बाद साहु पारा डंगनिया में साहु समाज के लिए भावन निर्मान का भूमे पूचन समाजिक जनों के द्वारा करवाए राएगर में रविबार को आई टी आई शात्रवास के अधिक्षिका के लिए परिक्षा आयुजित की गई यह परिक्षा शांते पूंधंग से संचालित हुई नौडाला दिकारी शिप्षर कवर ने बताए कि राएगर में 47 परिक्षा केंद्र बनाए गए हैं जिसमें 3630 परिक्षार थी उपस्तित रहे तमाम केंद्रों पर परिक्षार शांते पूंधंग से संपन हो गई मैं आपको बता दे कि सबी केंद्रों पर सारी व्यवस्थाय दूरुस्त रही तो आपको बता दे कि राएपूर में संस्दिय सचीव और विधाय का विकास उपाध्या ने कई राइपूर में रविवार को आई टी आई शात्रवास और अधिक्षा का अधिक्षिक का के परिक्षाय आयुजित की गई जिसमें आपको बता दे कि यह परिक्षाय जो है शांती पूंधंग से संचालित हुई वहीं आपको बता दे कि नौड़ा लधिकारी शिफ्रंकर ने बताये कि राइगर में 47 परिक्षा केंदर बनाएं गए हैं जिसमें परिक्षाय हुई है और जिनका समापन शांती खूंधंग से हो चुका है वहीं आपको बता दे कि 3623 परिक्षा थी परिक्षाव में उपस्तित रहे जिन्हों ने सफलता पूर्वक परिक्षा में भाग लिया और परिक्षा को सफल बनाया कि अधिक्षक अधिक्षी का परिक्षाए जिसमें राइगर में 37 परिक्षा के इंदर थे और इसमें 13,597 विद्यार्थिंदर फाम भारा गया था और तीनहजार छेशाव तरीस आज उपस्तित रहे और 9970 अनुपस्तित रहे और किस प्रकार की नकल होगा रहे हैं कि ने ने आज किस प्रकार की नकल की कोई जानकारी या तुन नहीं मिला नहीं है कबीजाम जिले में सिटी कोट वाली धाना अंत्रगत मंदीर में मंदिर से ताला तोड़ कर चोरी करने वाले आरोपी को पुलस ने गिरफतार कर लिया है जिस पार टीम गढ़त का पुलस ने अगियात आरोपी को गरफतार करने में सफलता हासल की है वह आपको बता दे कि पुश्टाश करने पर चोरों ने चोरी करना स्विकार भी कर लिया है तो आपको बता दे कि चोरों का कहर इस तरीके से बढ़ रहा है लाको में कि आप जहां पहले चोर जो है सडकों पर घरों में चोरी करते दिखते थे तो आप मंदिर भी जो है और सुरक्षित है आपको बता दे कि एक चोर के द्वारा कवरदा में मौजूद मंदिर में चोरी की जाती है जिसमें दान पेटी को उठा कर ले जाता है वहीं आपको बता दे कि मामले में सजट्टा से पुलस ने कारवाई करते हुए पुछी ही घंटों के बाद जो है इस मामले में चोर का खुलासा कर दिया और जिसके बाद जो है चोर समेत चोरी किये गए पैसे को भी पुलस के द्वारा जप्त कर दिया गया है कबीरदाम थाना अंत्रगत घुगरी में मोटा पंप चोर को पकरने में पुलस ने सफ़ता हासिल की है आपको बतादे कि मामला ग्राम गुगरी का है जहां पार्थी ने रिपोर्ट दर्ज करा है कि गुरू नाला के पास खेत में लगे पंप को कोई अग्याद चोरों ने चोरी कर लिया है पाविद्र सावन महीने का कल तीसरा सोंबार है आपको बताने की बीते इस पूरे महीने में छतसगर के कबिरधाम जिले से लेकर मदर परदेश की अमरकंटर कर तक बोल बम और हर हर महादेव का गुंजमान होने लगा है ऐसा ही नजारा परोसी जिले, बेमत्रा, मुंगेली और रास्दान गाव के सरहदी छेतरों से भी आने वाले पदायात्रियों और कावडियों में उत्सहा और उमंग देखने को मिल रहा है परोसी जिलो की तुलना में अमरकंटर्ट से माह नर्पादा की जल लाने वाले कावडियों की संख्या में काफी जाफा हुआ है आपको बता दें कि कावडियों की बढ़ती संक्या को देखते हुए कबिर्धाम जिला प्रशाशन द्वारा कावडियों की मुल्भू सुविधाओं जैसे उनके ठहरने की व्यवस्ता, उनके प्रात्मे की स्वास्ते की व्यवस्ता सहिद अन्य मुल्भू सुविधाओं में भी विस्तार किया जा रहा है। स्वास्थे की ववस्था और साथ ही साथ उनके साफ सफाई की विवस्था को ध्यान में रखते हुए प्रशाषन के द्वारा करी तरीके के इंतिजाम किये गए हैं, मनिपूर में महिलाओं के साथ हुई आमान वे घटना को लेकर संसल से लेकर सड़क तक हंगामा हुरा है वहीं इस मुद्ध को लेकर धमतरी में कांग्रेसियों ने घड़ी जोक पर पीम बूदी और मनिपूर के सेम का पुतला दहन किया घटना के विरोध में चंकर नारेबाजी की साथ है कांग्रेसियों ने मनिपूर के सेम को बरखास्त कर उनकी गिरफतारी की भी मांग की है वहीं आपको बता दे कि कांग्रेसियों का कहना है कि मनिपूर जल रहा है प्रदर्शन के बारे में आप सब पूरी दुनिया जान रही है इतनी शर्मचार भटना भटी है पिछले ठाई महिने से मनिपूर चल रहा है कोई उसका सुध लेने वाला नहीं है केंदर में बैठी सरकार जब तीन महिन से दंगे भड़क चुके हैं वहाँ पर दो समुधायों के बीच में इन लोग ने आग लगाई है क्योंकि जो मेठी समुधाय है उसके 40 सीट के बचाने के लिए उन्होंने कुकी समुधाय को पीछी करके ये हिंसा भड़काई है और ये हिंसा का कारण सिर्फ वहाँ पर जो ऐलान हुआ है कि SCST का रिजर्वेशन मेठी को भी मिलेगी और उस बात को लेके ये तंगे शुरू हुए है जब वहाँ पर ऐसी बात थी तो वहाँ पर तुरंट किसी चीफ जेस्टिस को नियुक करना था वहाँ पर महिलाओं को इस तरह कैसे नगड़ करके उनके साथ अत्याचार करना ये पूरे देश के लिए हमारी हिंदु सब्धिता के लिए हमारे शास्त्रों के विरुद है ये मनिपूर की जो विवत्स घटना उसके किलाब आज महिला कांगरेस एवां विवक कांगरेस तो आप लोग भी पत्रकार साथी है चौथे इस्टम रहते हैं देश में इससे गंडी विवत्स घटना ने होचा तो महिलाओं के साथ जो अत्याचार मनिपूर में हुआ है मनिपूर जल रहा है एक बात और ख्याल करना से आप लोग घ्यान लें तो रावुल गांदी जी जी मनिपूर का दवरा करके आया थे तो उन्होंने कहात हम रहे थे मुखिया से कि आपको मनिपूर जल रहे आप उस प 75 दिन बाद संसक के बाहर से देना इसका मैं घोर मिंदा करता हूँ अब खबर सीहोर से है जहां विदायक सुदेश राए दौरा ने विदायक कार्याले का शुभारा भवे संदरकान पार्ट के साथ जनता का कार्याले जनता को समर्पित के आगया है वहीं आपको बताते हैं जोरान विदायक ने कहा कि जनता का कार्याले उन ही को समर्पित है वहीं सनातनी पदलती से पूरे विदेविदायान के साथ कार्याले में पूजा की गई वहीं आपको बताते हैं कि साथी भवे संदरकान का पार्ट कर हनुमान ची का आवाहन के आग खबर विलासपुर से है जहां से चावल गोदाम के आसपास खड़ी ट्रकों में आई देन बैटरी जोरी होने का मामला सामने आया है जिसकी शिकायत पार्ती प्रदीप शर्मा और प्रबोध अगरवाल ने थाने में दर्ज करा का वरिश अधिकारियों को अफ़कत कराया वह मामले को गंबी हीता से लेते हुए पुलिस अधिक्षक ने टीम गठिट कर आसपास के सीटी वी फोटेज कैमरे को चेक किया गया दोसमें गोदाम के में काम करने वाला करमचारी ही चोर निकला वहीं पूस्ताश में आरूपी ने अपने साथी के साथ मिलकर बैटरी चोरी करने का जुन्र स्विकार किया है पुलिस आरूपीयों के एक अबजिसे चोरी की बैटरी बरावत कर आरूपीयों को ने अधिमार पर भेज़ दिया गया है तो आपको बता दे कि इलाके से जो है लगा ता चोरी की घटनाएं आ रही है और जिसमें ये बेहद ही एक गोपनी बात बनी हुई थी कि आखिर बैटरी चोरी कर पुन रहा है जिसके बाद पुलिस ने इस मामले को सजकता से लिया जिसमें पुलिस के द्वारा जो है वहां के आसपास लगी हुई CCTV फुटिज को खागाला गया और जिसमें फैक्टरी में ही काम करने वाला जो करमचारी है वो चोर निकला और साथ ही उसके साथ अन्य साथ ही भी जो है मिलकर चोरी क्या करते थे वहीं आपको बता दे कि चोर थे पुलिस ने चोरी करना भी स्विकार कर लिया है और इसके बाद पुलिस ने जो है चोर समेथ सभी बैटरियों को भी बरावत कर लिया है इन दोर में उजेन में हो रही जोड़दार वारिश के चलते गंभी डैम लबालब हो गया है वहीं डैम में पानी आवक लगातार बनी हुई है जिसके चलते जल उसना मेंट्रेन करने के लिए पहले डैम का एक गेट खोला गया पानी के भर पूर आवक बनी रहने की वज़े से बाद में डैम के दो गेट और खोलने पड़े वहीं आपको बता दे कि शिप्रा नदी भी उपान पर होकर छोटे पुल के उपर से होकर बह रही है शिप्रा का जल स्तर बढ़ जाने से रामघाट पर बने मंदे जल मगन हो गए है इदर गंभीर डैम में प्रयाप्त पानी जमा हो जाने के बाद सोववार से शहर में नियमत जल प्रदर की आग जाएगा वहीं आपको बता दी कि इसको लेकर गंभीर डैम प्रभारी राजी शुकला ने बताये कि इन दोर में यश्वांत सागर डैम का एक गेट खुलने की वज़े से इसका पानी गंभीर बांध में आ रहा है जिसकी वज़े से बांध का जल स्तर लगाता है बढ़ रहा है इसले दो-तीन दिन से गंभीर डैम के कैश्मेंट एरिये में जवर्दस्त बारिश हो रही थी और इसके अलावा इंदोर के यश्वांत सागर के भी कैश्मेंट एरिये में बारिश चल रही थी इसके कारण यश्वांत सागर अपना 19 स्ट का पूरा लेवल पार कर लिया था तो उनके एक गेट को कल प्राथा ग्यारा बजे के करीब ग्यारा बच के 20 मिनट पर खुला लिया था उससे जो पानी आया और इसके लावा यस्वांत सागर के डाउन स्ट्रीम से लगा कर वो जेन गंबिल डेम के अप इस ट्रीम के बीच में भी जो जो जोरदार बारिश होई थी पिछले दो दिनों से वो पानी भी उसकी जोरदार आवक के चलते हुए गंबिल डेम पर शाम के समय लेवल अपना साड़े 1800 MCFT पहुँच गया और आवक लिरंतर जारी थी इसको देखते हुए रात के 10 बच के 45 मिनट पर गंबिल डेम का एक गेट ओपन किया गया आधा मीतर खोला गेट नमबर 3 इनको और इसके बाद भी जब लगातार काफी ज़्यादा आवक हुई और जलिस्तर बढ़ने लगा तो गेट नमबर 4 और 6 को भी करमिशा खोला गया और इस परकार अभी की इस्तिती में टोटल 3 मीटर की गेटों की ओपनिंग चल लगी 36 गर राज्य हास कमीटी के जेयरमेन मौहमद असलम खान ने बताया कि राज्य से हज्यात्रा पर गए यात्यों का पहला काफिला फाइनास की फ्लाइट से नाकुर इंटरनेशनल एरपोर्ट पहुचा हज्यात्रा पूरी कर लोटे 326 यात्यों के काफिले में 172 पुरुष और 114 महिलाई यात्री शामिल है वह आपको बता दें कि जिसमें जिलाबस्तर के 5, विलासपुर के 22, दुर्ग के 99, पूरिया के 1, राइपुर के 146, बलूदा बजार के 6, बेमित्रा के 5, बालूद के 8 बल्रामपुर्ट जिले के 4 हज्यात्रियों की वापसी हुई, उन्होंने बताया कि हज्यात्रियों की वापसी पर एएपूर्ट में लगे जो प्रांत प्रतिये का हज्यात्री को 5 लिटर पान्यों कलब्द कराया गया और साथ ही एएपूर्ट में हज्यात्रियों का राज् पेहाज कमेंटी की पहतिर वेवस्था के लिए उनका अभार प्रक्ति किया फिलालस बुलिटिन में इतना ही ख़बरों के और भी जानकारी के लिए बने रहे हैं हमार साथ नमस्कार कौन नहीं चाहता कि उसकी खूप सूर्थ परसनेल्टी हो वो भी फिल्मे एक्टर्स की तरह मॉडल्स की तरह दिखें लोग उसे घूम घूम कर मुर्मुर कर देखें सबका दिल करता है इसलिए लोग जिम जा रहे हैं कसरत कर रहे हैं काजू बदाम किश्मिश मेवे खा रहे हैं